नमस्कार बच्चों, मैथ्स की आज फोर्थ क्लास में आप लोगों का स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है कि पिछली तीन वीडियोस में हमने HSSC का जो एग्ज़ाम है, ठीक है, उसके हिसाब से हमने क्वेश्चंस अपने Time and Work के स्टार्ट करने किए थे। Time and Work यानी समय और कार्य के, ठीक है। तो ये हमने बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट किया था, ठीक है, और धीरे-धीरे हम अपने टॉपिक को एडवांस लेवल की तरफ लेके जाएंगे। तो पिछली तीन वीडियोस में, पिछली तीन वीडियोस में उनके लिंक आपको मिल जाएंगे, ठीक है, और नीचे लिंक ऐड भी किए हुए होंगे। तो अगर पीछे वाली वीडियोस आपको देखनी है तो आप उनके ऊपर क्लिक करके डायरेक्ट देख सकते हैं, ठीक है। तो पिछली तीन वीडियोस में हमने दो टाइप के क्वेश्चंस क्लियर कर लिए हैं, ठीक है। तो दो टाइप यानी पहला तो था हमारे पास फॉर्मूला बेस्ड, कौन से? फॉर्मूला बेस्ड, ठीक है, और दूसरा था ए एंड बी वाले, ए एंड बी यानी जो आपके एलसीएम के ऊपर डिपेंड करता है। तो अब आती है आपके पास थर्ड टाइप, ठीक है। तो थर्ड टाइप के जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो Time and Work के थर्ड टाइप के जो क्वेश्चंस आपके आएंगे वो आपके रहते हैं कि भी ए बी और सी, ए बी और सी ग्रुप में काम करना स्टार्ट करते हैं और धीरे-धीरे कोई जाने लगता है, यानी ग्रुप लेफ्ट करने वाले क्वेश्चन भी कुछ दिन काम किया उसके बाद बी चला गया, कुछ दिन काम किया उसके बाद बी लेफ्ट हो गया, और कुछ दिन के बाद कौन हो गया, सी लेफ्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे दो टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तो आपसे पूछा जाता है कि भी रिमेनिंग वर्क जो होगा यानी जो बचा हुआ काम होगा वो कितने दिन में समाप्त होगा, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, दूसरा पूछा जाता है टोटल वर्क कितने दिन में ख-, समाप्त होगा, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले आता है ग्रुप लेफ्ट करने वाला, इसी में आगे आता है एबीसी के ही आएंगे ग्रुप में ऐड होने वाले, ठीक है। बी स्टार्टिंग किसी ने करी, मैं कहता हूं भाई स्टार्टिंग किसने करी, स्टार्टिंग करी ए ने, स्टार्टिंग करी ए ने, कुछ दिन के बाद बी भी ग्रुप में ऐड हो गया और कुछ दिन के बाद सी भी ग्रुप में ऐड हो गया। तो यहाँ पे भी रिमेनिंग वर्क पूछता है और टोटल वर्क पूछता है, ठीक है। तो एडिशन के क्वेश्चन आते हैं। थर्ड टाइप जो आपकी बनती है वो बनती है रिप्लेस वाले क्वेश्चन, रिप्लेस यानी मैं कहता हूं ए और बी ने किसी कार्य की शुरुआत करी और कुछ दिनों के बाद बी को रिप्लेस किसने कर दिया, सी ने। यानी अब जो वर्किंग होगी वो किसके द्वारा होगी, ए प्लस सी के द्वारा। ठीक है, तो ये होता है रिप्लेस। रिप्लेस का मतलब क्या है, बी को निकाल कर एक ही जगह है इसके साथ कौन आ गया, सी आ गया। तो ये आते हैं रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चंस। ठीक है, और इसके बाद रहते हैं अल्टरनेट डेज के। अल्टरनेट डेज के, अल्टरनेट डेज यानी एकांतर कार्य, एकांतर दिन कार्य किया। एकांतर दिन कार्य किया यानी एक दिन ए ने किया, फिर बी ने किया, फिर ए ने किया, फिर बी ने किया, फिर ए ने किया, फिर बी ने किया। तो ये सीरीज ऐसे चलती रहेगी। ठीक है, लास्ट टाइप जो सबसे इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट तो वैसे ये दोनों ही है, तो लास्ट टाइप जो आपकी रहेगी वो कौन सी रहेगी, वो होगी कार्य, कार्य समाप्ति से पहले चले जाना, यानी leaving before completion of work, leaving before completion of work. ठीक है, तो थर्ड टाइप में इतने टाइप्स के क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ने हैं। ठीक है, तो आज हम देखते हैं ये पहली तीन टाइप। ठीक है, तो ये कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहले लेते हैं बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन वन, और पहली जो हेडिंग रहेगी वो होगी ग्रुप लेफ्ट की, ग्रुप को छोड़ दिया। ठीक है, क्वेश्चन हम अपनी मर्जी से बनाएंगे। मैं कहता हूं ए किसी कार्य को करता है आठ दिन में और बी किसी कार्य को करता है पंद्रह दिन में। ठीक है, क्वेश्चन में की स्टेटमेंट यहां लिख देता हूं। ए और बी ने, ए और बी ने कार्य करना शुरू किया और तीन दिन के बाद, तीन दिन के बाद ए ने कार्य करना बंद कर दिया, तो शेष काम कितने दिन में होगा, कितने दिन में होगा और पूरा काम कितने दिन में होगा। ये क्वेश्चन है। तो इंग्लिश में मैं बोल देता हूँ, A and B started a work and after three days A left the work. Find number of days in which remaining work is completed and total work is completed. ठीक है, तो ये क्वेश्चन है। तो देखो सीधा कहता है ए ने कार्य करना बंद कर दिया, ए ने कार्य करना बंद कर दिया यानी वो ग्रुप में से जा चुका है। तो अगर ग्रुप में से जा चुका है तो वो जाएगा तो अपनी एफिशिएंसी लेकर चला जाएगा ना। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे आएगा। दो स्टेप मैंने आपको पहले ही बताया, वो आपको हमेशा करने ही करने हैं। ए एट में, बी फिफ्टीन डेज में, एलसीएम आ गया आपका वन ट्वेंटी। ठीक है, तो यहाँ पे एफिशिएंसी आ गई फिफ्टीन और यहाँ पे एफिशिएंसी आ गई एट। ए और बी ने कार्य करना शुरू किया, किसने शुरू किया? ए और बी ने कार्य करना शुरू किया। तो ए और बी अगर मिलकर काम करते हैं तो दोनों की एफिशिएंसी क्या हो जाती है, प्लस। तो कार्य की शुरुआत किसने करी? ए और बी ने। तो पंद्रह और आठ तेईस की एफिशिएंसी आ गई। कितने दिन बाद बंद किया? तीन दिन के बाद। तो इसका मतलब तीन दिन तक तो दोनों ने मिलकर कार्य किया ही है। तो तीन दिन में कितना काम हो गया? तीन दिन में आपका काम हो गया sixty nine unit, sixty nine unit. अब ये सिक्सटी नाइन यूनिट वर्क करते ही कौन चला गया? ए चला गया अभी। तो अब बचा हुआ कौन है? बी। किस एफिशिएंसी के साथ? आठ के साथ। क्यों? अगर ए गया है तो वो अपनी एफिशिएंसी तो लेकर चला गया ना। तो अब ग्रुप में सिर्फ बी बचा और वो किस एफिशिएंसी से काम करेगा? आठ की एफिशिएंसी से काम करेगा। टोटल काम कितना था? वन ट्वेंटी, जिसमें से सिक्सटी नाइन यूनिट वर्क तो हो चुका है। तो अगर मैं लिखूं कि रिमेनिंग वर्क कितना रह गया तो ये मुझे क्या मिलेगा? वन ट्वेंटी माइनस का सिक्सटी नाइन, तो ये आपके पास कितना आ गया? फिफ्टी वन। ठीक है, फिफ्टी वन वर्क रह गया। और ये वर्क करेगा कौन? ये करेगा भाई ए। तो कितने डेज लगेंगे इसको?
fifty one by eight. तो कितना लगेगा, एट सिक्स जा forty eight, six three by eight days. ठीक है, तो ये तो आपका आंसर आया। अगर आपसे पूछा जाए कि, कि शेष काम कितने दिन में समाप्त होगा, शेष काम यानी कि रिमेनिंग वर्क, ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए टोटल वर्क कितने दिन में समाप्त होगा, तो टोटल वर्क यानी इतना तो लगेगा ही लगेगा सिक्स थ्री बाई एट, और ये जो तीन दिन पहले काम किया है ये भी हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो यानी टोटल वर्क का जो आंसर है वो मेरा होगा nine three by eight days. ठीक है, तो ये हमारा है पहला आंसर और ये हमारा है दूसरा आंसर। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से, क्योंकि अगर स्टेटमेंट आप लोगों ने स्किप कर दी तो ये क्वेश्चन किसी काम का नहीं रहता। ठीक है, तो ध्यान रखना कौन गया है और किस टाइम के बाद गया है। ठीक है, तो ये बिल्कुल बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस हम स्टार्ट करते हैं एक बारी। ठीक है, इसी में अगर आगे चीजें चलेंगी तो वो चीजें कंबाइंड में आएंगी, भाई कोई छोड़ के भी चला गया और कोई ग्रुप में शामिल भी हो गया। ठीक है, तो वो क्वेश्चंस इन सब टाइप होने के बाद में मैं आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। ठीक है, इसी में तीन यूनिट का भी क्वेश्चन आता है तो वो भी हम देख लेते हैं। ठीक है, तीन यूनिट का क्वेश्चन क्या होगा, क्वेश्चन में लिख लेते हैं, ए करता है दस दिन में, बी करता है बारह दिन में और सी करता है पंद्रह दिन में। ठीक है, तो मैं लिखता हूं भाई A plus B plus C ने स्टार्ट किया, सिर्फ छोटी छोटी हेडिंग में मैं लिख देता हूं, A plus B plus C ने स्टार्ट किया, ठीक है, दो दिन के बाद, दो दिन के बाद ए लेफ्ट, ए चला गया, ठीक है, और, और ए के जाने के एक दिन बाद बी चला गया, तो remaining work and total work कितने दिन में कंप्लीट हुआ। ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो देखो इस बार क्या हुआ, तीन यूनिट का क्वेश्चन लिया हमने, स्टार्टिंग करी तीनों ने, दो दिन के बाद किसने काम करना बंद कर दिया भाई, दो दिन के बाद किसने काम करना बंद कर दिया, ए ने। और जब ए गया, ये देखो ए के जाने के एक दिन बाद कौन चला गया, बी चला गया, एक दिन बाद गया। ठीक है, तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं।
ए बी सी, दस बारह पंद्रह। पहला स्टेप हमारा रहता है एलसीएम सिक्सटी, दूसरा स्टेप हमारा रहता है एफिशिएंसी सिक्स फाइव एंड फोर। ठीक है, तो अब आओ क्वेश्चन के ऊपर। क्यों मैंने बताया स्टेटमेंट बहुत जरूरी है। स्टार्टिंग किसने करी? A plus B plus C ने। यहाँ पे मैं स्टेप वाइज लिख देता हूँ, लेकिन पेपर में आप लोगों को डायरेक्ट करना है। स्टार्टिंग करी है ए, स्टार्टिंग की गई है A plus B plus C के द्वारा। तो अगर तीनों मिलकर काम करेंगे तो एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? तीनों की प्लस छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह। तो पंद्रह की एफिशिएंसी से काम किया गया कितने दिन? दो दिन, क्योंकि दो दिन तो इकट्ठा किया ना, उसके बाद कौन गया है? ए गया है। तो दो दिन काम किया, इसके बाद इस पॉइंट के ऊपर किसने कार्य लेफ्ट कर दिया? ए ने। ठीक है, तो इसके बाद ए ने कार्य लेफ्ट कर दिया। तो अब बच कौन गया ग्रुप में? अब बच गया बी और सी। ठीक है, तो बी और सी बच गए, तो एफिशिएंसी कितनी रह गई? नाइन। तो यहां देखो सीधा लिखा है ए के जाने के एक दिन बाद, तो यानी ए तो गया, इसके एक दिन बाद कौन गया? बी चला गया। तो एक दिन इन्होंने अब मिलकर काम किया होगा, तो बी और सी ने मिलकर कितना काम किया? नाइन। अब किसने कार्य छोड़ दिया? बी ने काम करना बंद कर दिया। ठीक है, तो अब बी ने भी छोड़ दिया तो बच गया कौन ग्रुप में? सी। एफिशिएंसी कितनी है सी की? चार। ठीक है, तो सी की एफिशिएंसी है चार। तो अब रिमेनिंग वर्क कितना है? तो रिमेनिंग वर्क देखो, टोटल वर्क मेरे पास था सिक्सटी। रिमेनिंग वर्क कैसे आएगा? टोटल वर्क में से जो काम हो चुका है वो माइनस कर देते हैं, तो रिमेनिंग वर्क मेरे पास रह गया ट्वेंटी वन। ठीक है, तो अब ये ट्वेंटी वन जो वर्क है ये कौन करेगा? ये करेगा सी। तो रिमेनिंग डेज या रिमेनिंग वर्क के डेज जो हैं वो कितने आ गए? ट्वेंटी वन बाय फोर। तो ये कितना हो गया? फाइव वन बाय फोर। ठीक है, तो ये फाइव वन बाय फोर आपके आंसर हैं अगर आपसे पूछे जाए रिमेनिंग डेज कितने हैं या शेष काम कितने दिन में समाप्त हुआ। ठीक है, तो इसके साथ एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, टोटल वर्क कितने दिन में समाप्त होगा। तो टोटल वर्क अगर कंप्लीट करना है तो आपके पास रिमेनिंग डेज में हमें क्या जोड़ने पड़ेंगे? जो पहले कार्य करे गए वो वाले दिन, यानी कि five one by four plus का थ्री, तो ये हो गया total eight one by four days.
Eight one by four days. तो ये है आपके पास शेष काम का उत्तर, ये है शेष काम और ये है आपके पास पूरा काम का उत्तर। ठीक है, तो सबसे जरूरी चीज इसमें क्या रहती है, आपकी स्टेटमेंट रहती है। मैं फिर कह रहा हूं, स्टेटमेंट में अगर एक स्टेप छोड़ दिया तो वो आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत ध्यान से आपको स्टेटमेंट पढ़नी है, बहुत ही ध्यान से आप लोगों को स्टेटमेंट पढ़नी है और ये ध्यान रखना है कि कौन कब गया, किसने कब लेफ्ट किया, जितने दिन से वो लेफ्ट करेगा वो दिन हम रख लेंगे, बाद में उस चीज को हम लोग कवर अप कर देंगे। ठीक है, तो ये चीज आपके पास है। ये क्वेश्चन आपका रहेगा थ्री यूनिट का, किसका रहेगा, थ्री यूनिट का। ठीक है, तो ये है आपके पास अगर कार्य को कोई लेफ्ट कर देता है तो तीन यूनिट से ज्यादा का क्वेश्चन आपका नहीं बनता। ठीक है, तो ये इसके बहुत सारे कंबाइंड क्वेश्चंस भी आते हैं, लेफ्ट भी करेगा, ज्वाइन भी करेगा, रिप्लेस भी करेगा, अल्टरनेट पे भी आएगा। तो वो एक बार ये धीरे धीरे अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस पे क्लियर हो जाता है तो हम वो चीज कंबाइंड क्वेश्चंस के इसके बाद कवर अप करेंगे। ठीक है, तो अब चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। तो नेक्स्ट अगर आपको देखें तो नेक्स्ट मैंने आपको बताया था ग्रुप में ऐड होना है तो, ठीक है, ये उस क्वेश्चन का उल्टा होगा, ये उस क्वेश्चन का उल्टा होगा। भी पहले वाले में क्या था, इकट्ठा काम करते थे और धीरे धीरे कोई लेफ्ट करता जाता था। ठीक है, एडिशन वाले में क्या है, कोई अकेला काम स्टार्ट करेगा और धीरे धीरे क्या होगा, ग्रुप में कोई ना कोई ऐड होता जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन बिल्कुल उलट हो गया। तो इसमें भी आपके पास एक यूनिट, दो यूनिट और तीन यूनिट, तीनों टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तो हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, ए करेगा फिफ्टीन डेज में, बी करेगा ट्वेल्व डेज। ठीक है, क्वेश्चन मैं यहां लिख देता हूं, A started the work, A started the work and after six days B joined the group, B joined the group. Find number of days to complete To complete remaining work and total work. ठीक है, ए ने किसी काम की शुरुआत की और छह दिन के बाद बी ज्वाइंड द ग्रुप, यानी अगर आप किसी को ज्वाइन करना है तो उसकी एफिशिएंसी मुझे क्या करनी पड़ेगी, ऐड करनी पड़ेगी। ठीक है, तो स्टार्टिंग बिल्कुल बेसिक मेथड से ही होगी। ए फिफ्टीन, बी आपका है ट्वेल्व। ठीक है, एलसीएम कितना आ गया हमारे पास सिक्सटी, फिफ्टीन फोर ट्वेल्व फाइव। ठीक है, अलग अलग एफिशिएंसी हम लोगों ने निकाल ली। तो अब देखो स्टार्टिंग किसने करी, ए ने स्टार्टिंग करी, और कितने दिन के बाद आया है बी, छह दिन के बाद आया है भाई। ठीक है, तो क्यों ना मैं ए से छह दिन का काम करवा लूं, कितना काम हो चुका, twenty four, twenty four unit work आपका हो चुका है। ठीक है, तो अब ये ट्वेंटी फोर यूनिट वर्क होने के बाद उसके साथ कौन ऐड हो गया, बी ऐड हो गया। ठीक है, तो अब एफिशिएंसी आपकी कितनी बन गई, नाइन। क्यों, कोई भी ऐड होगा तो एफिशिएंसी आपकी क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। तो देखो टोटल वर्क था सिक्सटी, ट्वेंटी फोर हो चुका है तो बच कितना गया, थर्टी सिक्स। ठीक है, ये मेरे पास है रिमेनिंग वर्क। तो अब ये रिमेनिंग वर्क करेगा कौन, ए और बी मिलकर करेगा। तो थर्टी सिक्स अपॉन में ए प्लस बी, थर्टी सिक्स अपॉन में ए प्लस बी, यानी एफिशिएंसी टोटल कितनी हो गई, नाइन। तो थर्टी सिक्स बाय नाइन यानी फोर डेज, फोर डेज। तो फोर डेज में आपका क्या हो जाएगा, रिमेनिंग वर्क हो जाएगा। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए टोटल वर्क, तो फोर डेज में हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, सिक्स डेज जो इन्होंने पहले काम किया वो मुझे ऐड करना पड़ेगा। तो टोटल मेरे पास कितने आ जाएंगे, टेन डेज आ जाएंगे। ठीक है, तो रिमेनिंग वर्क पूछे तो आपके पास फोर डेज आंसर है, और अगर टोटल वर्क पूछे तो आपके पास टेन डेज आंसर है। ठीक है, तो ये आपके पास है टू यूनिट का क्वेश्चन। तो एक बार देख लो, किसी का कोई डाउट हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। ठीक है, तो इसी में आपके पास थ्री यूनिट का क्वेश्चन भी आता है, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। तो ऐसे ही जनरल एक क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, ए करता है बारह में, बी करता है पंद्रह में और सी करता है बीस में। क्वेश्चन क्या है, ए स्टार्ट करता है and after 3 days B joins, B joined the group, ठीक है, B joined the group. After, after 2 more days C joined the group. After 2 more days C joined the group. Find number of days to complete remaining work and total work, ठीक है, ये आपसे पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, ठीक है। अब देखो स्टार्टिंग किसने करी है, ए ने स्टार्टिंग करी है, 3 दिन के बाद बी आया, तो इसका मतलब ए ने 3 दिन अकेले काम किया होगा, ए से 3 दिन का काम करवा लेंगे, ठीक है। उसके बाद शामिल हो गया कौन, बी। तो बी जब ए के साथ शामिल हुआ तो 2 दिन के बाद कौन आया, सी आया भाई। तो सी के साथ 2 दिन का, ए और बी 2 दिन का मिलकर अगर काम कर लेंगे तो जो काम हो जाएगा वो बचेगा, वो कौन करेगा, सी भी ज्वाइन हो गया, तो अब वर्किंग में कौन आ गया, A plus B plus C आ चुका है भाई। तो अब तीनों से हम लोग कार्य करवा लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। ए हो गया 12, बी हो गया 15 और सी हो गया 20, ठीक है। तो इसका एलसीएम आ गया आपके पास कितना, 60, 12 5, 15 4, 20 3, ठीक है। ए ने स्टार्टिंग करी, ए की एफिशिएंसी कितनी है, 5, कितने दिन, 3 दिन, तो टोटल काम कितना हो गया अभी 15। अब ए के साथ कौन ज्वाइन हो चुका है, बी ज्वाइन हो चुका है, तो यानी अब एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, 5 और 4 9। कितने दिन के बाद, आफ्टर 2 मोर डेज, तो 2 मोर डेज यानी 18। अब कौन आ गया, सी भी आ गया, A plus B plus C. तो अब एफिशिएंसी कितनी हो गई, 12 हो गई। ये आपके पास है एफिशिएंसी, इस चीज को ध्यान में रखना है। तो अब वर्क कितना हो चुका, 15 और 18, 33 यूनिट वर्क मेरे पास आ चुका है, यानी ये आपने कंप्लीट कर लिया, ये आपने कंप्लीट कर लिया। अब रिमेनिंग वर्क कितना है, 60 में से 33 माइनस अगर मैं कर दूं तो मेरे पास कितना रह जाता है, 27 वर्क। अब ये रिमेनिंग वर्क तो हो गया 27, करने वाला कौन है, A plus B plus C, तो डेज कितने लगेंगे भाई, तो डेज लगेंगे 27/12 तीन से काट लेते हैं, नाइन बाय फोर यानी कि two one by four days ये लगेंगे अगर आपसे पूछा जाए रिमेनिंग वर्क, रिमेनिंग वर्क, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाता है टोटल वर्क, टोटल वर्क, ठीक है, तो टोटल वर्क के लिए जितने दिन पहले काम हुआ वो भी हमें प्लस करना पड़ेगा, यानी two one by four plus का थ्री एंड टू कितना, फाइव, यानी पूरा काम कितने दिन में खत्म होगा, तो पांच और दो सात, seven one by four days, ठीक है। तो ये मेरे दोनों के दोनों आंसर है। तो ग्रुप में लेफ्ट वाले क्वेश्चन हो चुके हैं, ग्रुप में एडिशन वाले क्वेश्चन हो चुके हैं। तो बिल्कुल बेसिक बेसिक से क्वेश्चन मैंने आपको बताया ताकि आप चीज़ों को समझ पाओ कि अगर छोड़ के जाए तो क्या करना है और ग्रुप में ऐड हो तो क्या करना है, ठीक है। तो ये चार पांच क्वेश्चन हैं आपके, इनको एक बार देखिएगा। किसी का कोई अगर डाउट हो तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए यही दो टॉपिक रखते हैं अपने, ठीक है। आज के लिए यही दो टॉपिक रखते हैं। आगे की जो आपकी वीडियोस होंगी उसमें जो आपके क्वेश्चंस या उसके जो टाइप रह गए, यानी कि रिप्लेस वाले, अल्टरनेट वाले और लेफ्ट बिफोर कंप्लीशन, तो ये जो तीन टाइप रह गई है ये हम करेंगे नेक्स्ट में कवर, ठीक है। तो अगर फ्यूचर के लिए आपको कोई चीज़ें चाहिए हैं, पीडीएफ्स हो गया जैसे आपके पास, या कोई वीडियोस हो गई, या प्रॉपर आपको कोई सॉल्यूशन चाहिए अपने डाउट के लिए, ठीक है, तो वो आपको लिंक दिए गए हैं, उसके ऊपर आप लिंक को कॉपी कीजिए या लिंक के ऊपर क्लिक कीजिए, आप डायरेक्टली उसी चीज़ के ऊपर पहुंच जाएंगे। उसको लाइक कीजिए, FOLLOW और शेयर, ठीक है। चैनल का नाम है हमारे पास Quantitude, Q U A N T I T U D. तो इसको लाइक कीजिए, FOLLOW कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। हर एक प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन होंगे, आपको सॉल्यूशन कॉपी पे भी मिल सकता है और हो सके तो टाइम इसका वीडियो के ऊपर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लाइक शेयर FOLLOW कीजिए। आज के लिए thank you.